हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे Axita Cotton Ltd से रिलेटेड। ये शेयर अगर हम यहाँ पर देखें 83 का इसने फिलहाल 52 वीक हाई लगाया था और वहां से आप देखोगे इस शेयर के साथ ऑपरेटर ने खेल खेला, लोगों को ऊपर के लेवल पे फंसाया। ओके, यहाँ पर इस तरीके से लेके गए और फिर उसके बाद लोअर सर्किट लगा के नीचे लेके आए। तो क्या इस शेयर को अब लेना चाहिए? ओके, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखोगे इस शेयर में, इस शेयर में एक अच्छी खासी गिरावट हो चुकी है। मोर देन अगर हम यहाँ पर अगर देखा जाए तो 70% के आसपास की यहाँ पर गिरावट हो चुकी है। तो क्या ये एक बेस्ट बाई है? क्या हमें इसे लेना चाहिए? किसी के पास है तो क्या बेच देना चाहिए या और खरीदना चाहिए या बाय ऑन डिप करना चाहिए? उस सब चीज़ों से रिलेटेड मैं आपसे यहाँ पर बातें करूंगा। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़ूं, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा ताकि इस तरीके की वीडियो मिलते रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना और जितना हो सके उतना सीखने की कोशिश करना है। जितना सीखोगे पैसा बनेगा। ओके, कामयाबी आपके पीछे दौड़ती हुई नजर आएगी। और सीखने का तरीका है वीडियोस को देखिए, वीडियोस के साथ साथ कोर्स है basics to advance double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हो। Basics to advance, technical research, fundamental, कब लेना है कब बेचना है, किस तरीके से शेयर यहाँ पर भागते हुए नजर आते हैं, कब भागते हुए नजर आते हैं, वो सब यहाँ पर आपको बताया जाएगा। 17,500 का कोर्स होगा और एक तारीख से यही कोर्स 20,000 रुपए का होने वाला है, तो सीट बुक करा लीजिए जल्दी। 3 मंथ्स की practical learning, strategy use in stock market, online notes, पूरा का पूरा यहाँ पर कोर्स कराया जाएगा। इसके बाद दुनिया की किसी मार्केट में ट्रेडिंग करना, इन्वेस्टिंग करना, स्विंग ट्रेड करना, जो आपको करना है वो करना, हमेशा सक्सेस ही मिलेगी। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बट उससे पहले यहाँ पर आपको पता है हमारा एक WhatsApp group भी है, 1200 रुपये पर मंथ आप देखे उसमें ऐड हो सकते हो और बेहतरीन शेयर आपके लिए यहाँ पर दिए जाते हैं और वो शेयर यहाँ पर अच्छे खासे काम करते हुए नजर आते हैं। इसके अलावा किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है, ओके, 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख, 10 लाख, ओके, जितना ही बड़ा हो, आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, एक बार हमसे कांटेक्ट करिए, साथ में काम करते हुए नजर आएंगे और फिर अच्छा खासा आपका पैसा यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा। Axita Cotton Ltd, Axita Cotton Ltd की अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ देखिए 522 करोड़ रुपए की कंपनी है। मार्केट कैप की बात करें तो 522 करोड़ रुपए एक छोटा सा माइक्रो कैप शेयर है। 30 का पीई है, इंडस्ट्री का पीई की बात करें 27 का है, तो कहीं ना कहीं महंगा नजर आता है, बट पीई के बेस पे कभी काम नहीं करना, बस जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन मैंने यहाँ पर आपको बताया। आरओसी आरओई देखोगे तो अच्छी खासी नजर आती है, 48%, 38%, ओके, 12% का डेट भी है। 83 रुपीज से 26 रुपए पे स्टॉक यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है और दो बुक वैल्यू देख लीजिए 2 रुपए की है, तो इस चीज को भी आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए तो कंपनी यहाँ पर बिजनेस में है manufacturing, trading, processing, finishing and cotton bale से रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। आप चाहो तो एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करना तो पूरा का पूरा आपको चीजें समझ में आती हुई दिखाई देगी। बिजनेस ओवरव्यू की बात करें तो यहाँ पर देखिए ginning and pressing of seed cotton on job work basis and production on of cotton bales and cotton seeds. It also trades in the kapas cotton bales and cotton seeds. ये uh, मतलब बात करें कॉटन से रिलेटेड ये कंपनी काम करती है, ट्रेडिंग प्रोडक्ट करती हुई नजर आती है। स्पेशल स्पेशलाइजेशन अगर बात करें तो कॉटन में है। यहाँ पर आप देखिए मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी यहाँ पर आप देख सकते हैं कादीन महा महेसाना डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात, यहाँ पर एक कंपनी अच्छा खासा ये काम करती हुई नजर आ रही है। प्रेजेंस की बात करें इंटरनेशनल तो यहाँ पर Bangladesh, China, Indonesia, Thailand, Vietnam, Europe, Morocco, Singapore यहाँ पर एक कंपनी काम करती है। यहाँ पर क्लाइंट देखे तो ये इनके सारे के सारे केपीआर मिल्स, ओके बड़ा एक नाम है, नस, नसा group as well as Maxon group. यहाँ पर देखिए पैसिफिक ग्रुप, अंबर ई अंबर ई कॉम, अमसान, ओलाम, तो ये बहुत सारे इनके क्लाइंट्स भी है। जियोग्राफिकल स्प्लिट की बात करें एक्सपोर्ट से 38% इंडिया में 69% की यहाँ पर रेवेन्यू आती हुई दिखाई दी है 2022 में। और कंपनी बोनस भी दे रही है, स्प्लिट भी दे रही है, बाईबैक भी कर रही है। ऑर्डर बुक कंपनी का यहाँ पर सिक्स अप्रैल के हिसाब से देखे तो कंपनी का ऑर्डर बुक भी यहाँ पर अच्छा खासा नजर आता है। और यहाँ पर इनकी वेबसाइट पे आप विजिट कर लीजिए तो यहाँ पर आपको चीजें और अच्छे से पता चलेगी और अच्छे से समझ में आएगी कंपनी यहाँ पर एग्जैक्टली क्या करती हुई नजर आ रही है, किस तरीके से यहाँ पर कंपनी का काम है, क्लाइंट वगैरह ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पर बता चुका हूँ। थोड़ा और, और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आपको पता चलेगा मैक्सिमम चार्ट पैटर्न। तो 2019 में शेयर आया था दो रुपए पे, इसके बाद एक कंसोलिडेशन के बाद से शेयर निकला और लगभग तिहत्तर रुपए, यहाँ पर आप देखोगे दो रुपए से तिहत्तर रुपए, तो आपके पैसे कितने अच्छे खासे बनते हुए नजर आए होंगे शेयर में, आपको पता ही है। बट याद रखिए जब शेयर एक पीक पे पहुंच जाता है तो वहां पर से प्रॉफिट बुक करना भी जरूरी होता है, कर लेते हो तो अच्छी रहेगा, अदरवाइज यहाँ पर वो शेयर ऊपर के लेवल पे फंसा के यहाँ पर आपको आपके मत्थे पे यहाँ पर चढ़ा दिए जाते हैं। तो इस चीज को भी आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। इनकी वेबसाइट है, जाके यहाँ पर आप चाहो तो देख सकते हो, प्रोडक्ट एंड प्रोसेस पूरा यहाँ पर समझ में आता हुआ दिखाई दे, दे जाएगा आपको। यहाँ पर देखिए कंपनी, कंपनी के आप देखोगे रिजल्ट, तो कंपनी के रिजल्ट देखिए लगभग लगभग पहले अच्छे खासे आते हुए दिखाई दे रहे थे, फिर यहाँ पर फ्लैट होते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आ, इनकी जो रेवेन्यू है ईयरली बेसिस पे भी और as well as quarterly quarterly basis पे भी गिरती हुई नजर आ रही है। एक्सपेंस की बात करें, एक्सपेंस कंपनी के कुछ ज्यादा होते हुए नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट ईयरली बेसिस पे तो अच्छा है, ठीक है, बट क्वार्टरली बेसिस पे वो घटता हुआ नजर आ रहा है। तो ये जो इंडस्ट्री है ये एक तरीके की सिक्लिक इंडस्ट्री है, तो यहाँ पर साइक्लिक वे में चलती हुई नजर आती है, कभी ऊपर कभी नीचे। ओके, यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें तो हाईएस्ट एवर तो नहीं कहूंगा, बट स्टिल अच्छा खासा कंपनी का प्रॉफिट आता हुआ दिखाई दे रहा है। ईयरली बेस पे यहाँ पर देखो तो कंपनी का ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन है। नेट प्रॉफिट एक करोड़ से सत्रह करोड़ रुपए होता हुआ नजर आया है। रेवेन्यू भी अच्छा खासा है और डेट की बात करें छह करोड़ रुपए का कंपनी के ऊपर डेट भी है। यहाँ पर हम देखें कुछ और चीजें, कैश तो कंपनी आठ करोड़ रुपए का कैश पड़ा हुआ है और यहाँ पर कैश फ्लो पॉजिटिव यहाँ पर दिखाई देता है। कंपनी की बात करें प्रमोटर्स के पास 69.65% के शेयर है। ओके, यहाँ पर आप देखोगे बहत्तर परसेंट से 69 लगभग तीन परसेंट के आसपास के शेयर यहाँ पर बेचते हुए नजर आए हैं इनके प्रमोटर्स। एफ की बात करें, एफ ने इस पर्टिकुलर क्वार्टर में बारह परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पर खरीदी है। ठीक है, लगातार हिस्सेदारी इनकी बढ़ती हुई नजर आई है, तो इसे नजरअंदाज बिल्कुल मत करिएगा। पब्लिक की बात करें, पब्लिक के यहाँ सेवनटीन परसेंट के शेयर है, कम होते हुए नजर आए हैं, जो कि मुझे एक पॉजिटिव फैक्टर यहाँ पर नजर आता है। और यहाँ पर Woodland supplier private limited, sorry Wonderland supplier private limited, इन्होंने 1.02% के शेयर इस पर्टिकुलर क्वार्टर में, मार्च की बात करें तो दिसंबर से लेकर मार्च तक के बीच में इन्होंने यहाँ पर बाइंग करी है, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए अच्छे खासे शेयर दिसंबर में यहाँ पर प्रमोटर्स के तरफ से यहाँ पर बेचे गए थे। बल्क डील की बात करें तो सत्ताईस रुपए के हिसाब से सोलह जून को लगभग दस दिन पहले ही, ठीक है, दस लाख शेयर यहाँ पर सत्ताईस रुपए के हिसाब से खरीदे गए हैं। तो इस चीज को याद रखिएगा, यहाँ पर खरीदारी भी अच्छी खासी होती हुई नजर आ रही है, तो हो सकता है चार्ट पे आएंगे तब यहाँ पर खुल के बात करेंगे। और यहाँ पर देखो 6 जून को, तो 6 जून को यहाँ पर 10 लाख शेयर इनके थ्रू बेचे गए। ओके, और 12 लाख शेयर यहाँ पर खरीदे गए। तो अभी भी लगभग बात करें एक लाख तिहत्तर हजार शेयर यहाँ पर इनके पास है सत्ताईस रुपए के भाव पे। ओके, 19 मई को यहाँ पर देखा जाए तो 19 मई को अगेन 21 लाख शेयर सेल किए गए हैं, 13 लाख शेयर यहाँ पर बाई। तो यहाँ पर देखिए मल्टी मल्टीप्लायर शेयर्स है ना, इन्होंने अच्छे खासे शेयर यहाँ पर निकाले हैं। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी तरफ से खरीदा भी गया है, बेचा भी उसी तरीके से जा रहा है। ओके, यहाँ पर अच्छे खासे तरीके से 15 तारीख को, चौदह, पंद्रह तारीख को, 16 तारीख को मई में, ओके, यहाँ पर बाइंग सेलिंग बाइंग सेलिंग अच्छी खासी होती हुई नजर आई है। वंडरलैंड सप्लायर जिन्होंने 11 लाख शेयर खरीदे थे उनके पास अब थोड़े से शेयर बचे हैं, बाकी उन्होंने यहाँ पर निकाल दिए। इस चीज को याद रखिएगा 81 के हिसाब से इधर ही खरीदे थे, इधर ही इधर खरीदे थे उन्होंने, यहाँ पर आप देखोगे तो 79 रुपीज के हिसाब से खरीदे थे। ठीक है, इसके पहले बात करें तो इधर खरीद के उन्होंने अच्छे खासे बेचे भी है। तो वंडरलैंड का ही यहाँ पर कारनामा होता हुआ नजर आ रहा है, शायद इस वजह से शेयर में प्रेशर आया। बट यहाँ पर आपको मुझे एक चीज नजर आती है कि इन जो एक कैपिटल है इन्होंने 10 लाख शेयर सत्ताईस रुपए के हिसाब से खरीदे हैं, तो थोड़ा सा हमें यहाँ पर ध्यान देना होगा। ओके, एक्सिटा कैपिटल की बात करें तो ओवरऑल हम देखे जाए तो इतना आ, बेकार भी बैलेंस शीट नहीं है। ओके, ठीक ठाक यहाँ पर चीजें नजर आती है। अब बात करेंगे चार्ट से रिलेटेड। ओके, यहाँ पर क्या हो सकता है उससे रिलेटेड बातें करेंगे, बट उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, इन नंबरों को नोट करके कोर्स हमारे साथ काम करना है तो यहाँ पर कांटेक्ट करिए, साथ में मिलकर हम यहाँ पर काम करते हुए नजर आएंगे। शेयर की बात करें 2019 में आया था, उसके बाद से एक अच्छा खासा ऑलरेडी तेजी हो चुकी है, एक टॉप बना चुकी है कंपनी और टॉप बनाने के बाद शेयर में एक गिरावट आई है। ओके, और यहाँ पर एनएसई पे जब ये लिस्ट हुआ था, जहां से शुरू हुआ था वहीं पर ये आके ट्रेड कर रहा है। अब क्या है, ऑपरेटर देखिए यहाँ पर ऊपर ले गए थे, ऑपरेटर ही इसे नीचे लेके आए हैं। 70% जब शेयर गिर जाता है ना sixty percent, fifty percent, seventy percent, तो शेयर को वैसे तो देखना नहीं होता, ठीक है, बट uh, ऐसा कुछ यहाँ पर खास हुआ नहीं है। इंटरनल कुछ नेगेटिव न्यूज हो तो I don't know, but मुझे यहाँ पर ऑपरेटर नजर आते हैं जिन्होंने चीजों को यहाँ पर ऊपर भी लेके गए थे। वही चीजें यहाँ पर आ, काफी अच्छे कुछ लोग थे, अच्छे खासे यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करते हुए लेके आए और चीजें यहाँ पर अब लोअर सर्किट में लाके यहाँ पर तेईस रुपए छब्बीस रुपए के आसपास यहाँ पर छोड़ दी है। क्या यहाँ पर लेना चाहिए? तो अभी तो नहीं कहूंगा क्योंकि सेवेंटी परसेंट जब शेयर गिर जाता है तो यहाँ पर बेकार होता हुआ नजर आता है। बट ये जो शेयर है, ठीक है, अगर किसी की यहाँ पर कंपनी अगर एक आध क्वार्टर कुछ अच्छा सा यहाँ पर प्रेजेंट कर देती है तो इस शेयर में दोबारा पंख लग सकते हैं और यही सत्ताईस रुपए वाला शेयर दोबारा आपको आने वाले टाइम में दो सौ परसेंट के रिटर्न देता हुआ नजर आ सकता है। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है सबसे पहली बात तो, और दूसरी बात ये कोई लेवल भी नहीं है यहाँ पर लेने का। यहाँ पर पूरा कंसोलिडेशन चल रहा है, स्टेज टू, स्टेज थ्री और फोर, और फोर के बाद स्टेज वन चलती हुई नजर आ रही है। अब स्टेज वन कुछ महीनों से लेके कुछ सालों की हो सकती है, तो एक महीना तो हो चुका है। बाकी यहाँ पर देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या चलता है, बट स्टिल ऊपर जाना शुरू करे तो एकदम जंप मत करिएगा, अदरवाइज पता चले यहाँ पर अपर सर्किट में तो ले गए बट लोअर सर्किट लगा के नीचे लेके आ रहे हैं। तो चीजों को देख के, सोच के, समझ के यहाँ पर आप यहाँ पर बाइंग सेलिंग करेंगे तो आपको यहाँ पर चीजें अच्छी नजर आएगी, चीजें समझ में आएगी, ठीक है। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है अभी फिलहाल के लिए, दूर रही है। सत्तर परसेंट गिर चुका है, सत्तर परसेंट गिरने के बाद कोई मतलब नहीं बनता। कंपनी का यहाँ पर देख लीजिए क्या है बैलेंस शीट वगैरह, कंपनी के आगे अच्छे खासे अपने नंबर प्रेजेंट करेगी या फिर एक इसकी जो तेजी थी वो खत्म हो चुकी है। अगर ऐसा कुछ होता हुआ नजर आ रहा है तो याद रखिए शेयर भागेगा, थोड़ा सा भागने के बाद फंसा सकता है और फिर दोबारा नीचे आ सकता है। तो ये सारे के सारी चीजें होती हुई नजर आती है, जाके पिछले चार्ट उठाना, अलग अलग कंपनी के आपको चीजें समझ में आती हुई नजर आएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन, लाइक कमेंट शेयर करिएगा, इन नंबरों को नोट करिएगा। और जिनके पास ये शेयर है, ठीक है, अब या तो वो निकल चुके होंगे तो ठीक है, अदरवाइज यहाँ पर टाइम बर्बाद होगा, कंसोलिडेशन होगा, चीजें दोबारा ऊपर जा सकती है, तो होल्ड करके रखिए। बाय ऑन डिप्स करने की बिल्कुल भी गलती मत करिए, क्योंकि बाय ऑन डिप्स, गिरती हुई चाकू को बाय ऑन डिप्स करोगे तो हाथ ही आपका कटेगा और कुछ नहीं, तो बाय ऑन डिप्स नहीं करनी है, ठीक है। किसी को नया लेना है तो नया अगर कोई लेने की सोच रहा है तो इस शेयर को लगभग तीस रुपए के ऊपर निकल जाने दीजिए, तब लीजिए। अदरवाइज कोई लेना चाहता है तो यहाँ पर लगभग बीस परसेंट का स्टॉप लॉस लगा के रखे, ओके, दस से बीस परसेंट का। उसके बाद अगर चीजें चलती है ठीक है, अदरवाइज स्टॉप लॉस आपका हिट हो जाएगा। तो वो ही रिस्क है, रिवॉर्ड ही इतना है। So thank you so much, God bless.